मेरा ये सवाल है सर ऑपोदिशन मैं देख रहा हूं कि रीजनल ब्लॉक चाहे हो के सिया रहो चंद्रबाबू उन्होंने अल्रेडी मीटिंग्स बुलाने शुरू कर दी हैं मिलना शुरू कर दिया है क्या आपको लगता नहीं कि इससे कुछ बॉखलाट है अपने देखा होगा चुनाव का रगत द्यन करेंगे तो पहले तीन चरण तक वे मोदी को गाली देते थे तीसरे चरण के बाद जब उनकी जमिन खिसक गई तो उन्होंने इवी एम को गाली देना शुरू कर दिया अब दो चीजे वो करते हैं बन्थड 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 मोदी को गाली बन्थड इवी एम को गाली और बन्थड इलेक्शन कमिशन को गाली क्योंकि उनको पता है कि देश की जनता उनको आशिरवाद देने के लिए तयार नहीं है और इसलिए जैसे कोई खिलाडी आउट हो जाता है तो एम्पायर को गाली देने के कोशिस करता है वैसे ही इन्होंने अब इलेक्शन कमिशन को गाली देना शुरू किया है